नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका पार्मरोक्स की यूट्यूब एज़िकुस्टे चनल में आज की यूट्यू लेक्चर में हम डेटेल में स्टडी करेंगे कि पेशा आपके थेली के अंदर जब सूजो ना जाती है तो कैसे हम उसका इलाज कर सकते हैं कौन सी दवा यह य करने के लिए यूज की जाती है तो कैसे हम उसका प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं फिर यह प्रॉब्लम के सीम्टम्स होगरा क्या होते हैं कि जैसे कि आप यह हम देख रहें कि पेशा आपके थेली के अंदर काफी ज़द आपको दर्द होता है तो यह समझे के सिम्टम्स होगरा क्या डैवलप होते हैं कोजिज यानि की रीजन्स होगरा क्या है डाइगनोसिस कैसे हो सकता है ट्रीटमेंट के क्या अलग-अलग ओप्संस अविलेबल है और कौन सी दवा या या यूज होती है यह प्रॉब्लम को सॉल करने के लिए तो डीटिल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी तो बात हैं टॉपिक पे और समझते हैं कि पेशाप के थेली के अंदर सूजन आती है तो कैसे हम यह प्रॉब्लम को सॉल कर सकते हैं तो सबसे पहले उसके बेजिक हम समझ लेते हैं तो यह जो प्रॉब्लम है वो specially आपके urinary bladder के अंदर होता है कि जिसको हम हिंदी में मुत्रा से कहते है या फिर पेसाप के थेली भी हम कहते है और वहाँ पे क्या होता है कि सूजन हो जाती है और काफी एक painful condition produce होती है कि जिसको medical terms के अंदर cystitis कहते है तो यहाँ पे आप देख रहे है कि जो पेसाप की थेली होती है वहाँ पे जो वो सूजन आ जाती है और सूजन होने के करण बहुत सरे complications होते है जैसे कि हम symptoms हम देखे तो सबसे पहला जो symptom होता है कि pain होता है आपके urinary bladder के अंदर कि जो पेसाप की थेली होती है वहाँ के आपको काफी ज़्यादा दर्द होता है दूसरा symptom हम देखे तो जब भी आप वहाँ पे touch करते है या फिर वो area में आप touch करते है तो भी आपको जो दर्द मैसुस होता है तीसरा symptom हम देखे तो intercourse के दोरान भी आपको काफी ज़्यादा दर्द होता है उससे पहले या फिर उसके बाद भी ये problem हो सकता है फिर urination के दौरान आपको दर्द होता है कि जब भी आप urine pass करते तो उस वक्त आपको दर्द महसुस होता है पांच वह symptom हम देखे तो जब आप urination करते हैं तो उस वक्त आपको जलन महसुस होते हैं या फिर urine करने के बाद भी काफी ज़्यादा आपको जो है वहाँ पर बर्निंग सेंसेशन जो होने लगते हैं कि जिसको हम कहते हैं कि पेसा आपके दोरान या फिर पेसा आप में जलन होती है फिर next symptom हम देखे तो वो है कि आपके जो pelvic area है या फिर जो lower abdomen का area होता है वहाँ पे आपको जो हो काफी जदा दर्द होता है अचानक से से क्रियाम साते हैं दर्द के सातवा symptom होता है कि यह जो problem जब होती है तो उसके करण पेसर की बॉड़ी के अंदर जोड़ी विक्नियस आ जा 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 जिक जिसके करण वो कमजोरी ठकान जैसा मैसुस करदा है आठवा सिम्टम देखे तो आपको नौजया वॉमिटिंग जैसा फिलोता है जैसे कि आपका J गब राता है उल्टी हो जाएगी जैसा आपको फिलोता है नेक्स्ट हम देखे तो जब आप यूरिन चेक करता है उरिन जोटी भार डार्क कलर का देखने को मिलता है और उसकी काफे स्ट्रोंग स्मेल आती है खराब स्मेल आती है उसमें से फिर जब आप उसका टेस्ट कराते हो तो टेस्ट के अंदर पता चलता है कि red blood cell जह वो detect होते है आपके urine के अंदर यहाप जब diagram के अंदर देख रहे हैं तो यह वाली side का जो urine है वो normal वाला urine है उसके compare में यहाँ पे आप देखो तो RBC जह वो उसके अंदर देखने को मिलते हैं जब आप टेस्ट कराते हैं उसे दरा से next यहाप यहाप देखो तो POS में भी देखने को मिलता है कि यह वाला जो urine है sample वो normal है उसके compare में आप यह problem में देखो तो urine के अंदर जहीं वो POS आता है और जब आप टेस्ट कराते हैं तो POS cell जह वो detect होते हैं आपके urine test के अंदर next आपको जह वो बार-बार पेसाप करने ही जाना पड़ता है कि मान लो कि आप भी पेसाप करने गए तो उसके तुरंद एक गंटे बाद या फिर आदे गंटे बाद वापस आपको पेसाप करने जाना पड़ता है तो ये एक symptom यहाँ पे develop होता है और कुछ लोगों के अंदर low grade fever यानि कि जो fever होता है body temperature बढ़ने लगता है और उसका temperature खासकर आप check करो तो 37.5 degree से लेकर 38.3 degree जितना temperature जिए वो दिखा सकता है तो ये सब अलगलग symptoms देखने के मलते हैं ये problem के अंदर अब हमें जानना है कि ये problem होता क्यों है कि उसके reason क्या है तो सबसे पहला reason ये होता है कि जो growth होती है bacteria की उसके करन ये problem हो सकता है कि वो आपके urinary tract के अंदर enter होते है और सबसे पहले ब्लेडर के अंदर वहाँ पे वो अपनी growth करते है और जिसके करन ये problem होता है कि जिसको हम bacterial infection कहते है और उसमें भी हम देखे तो सबसे ज़्यादा जो जो e-coli bacteria होते है उनकी growth सबसे ज़्यादा जो देखने को मिलती है कि जब आप test वगेरा करा थे तो तब आपको ये bacteria वहाँ पे detect होते है next हम देखे तो कोई personal hygiene आप अच्छे से maintain नहीं करते तो भी ये problem जो हो सकते है मनले कि urination करने के बाद आप अच्छे से wash नहीं करते है आपका urinary area as well as आप अच्छे से नहाते नहीं है नहाते वक्त भी आपके organs अच्छे से clean नहीं करते या फिर जो हम simple हम कहते हैं आप अच्छे साफ सफाई नहीं रखते हैं अपने सरीर की तो भी ये problem जो हो सकती है तीसरा है कि आपने public toilet जो यूज किया है तो भी आपको ये cystitis का problem जो हो सकता है कि जिसको आप bladder infections भी एक तरह से कह सकते हैं फिर past में कोई urinary drug infection के आपकी history रही है तो भी आगे जाके जो ब्लेडर infection या फिर जो आपने कहा कि पेशा आपके थेली में सुजन हो जाती है ये problem हो सकता है फिर कोई radiation therapy होई है या फिर कोई radiation treatment आपने लिए है pelvic area के अंदर कि जैसे कि कोई detection के लिए test किया गया है जैसे कि MRI है CT scan और वो काफी ज़्यादा बार हुए है आपके तो उसके करण भी वहाँ पे जो वो सुजन आ सकती है फिर catheter जो होता है जो पेसा आपकी नली लगाई जाती है कि यहाँ पे जो आप देख रहे है कि ब्लेडर के अंदर ये नली लगाई जाती है पेसा आपको collect करने के लिए तो उसके करण भी ये problem हो सकता है फिर सात्वा हम देखे तो diabetes की जो patient होते है उनमें एक symptom कई बार ये देखने को मिलता है कि उनको बार बार जो हो urine infection होने लगता है और उसमें ये cystitis भी हो सकते जिसके अंदर ब्लेडर में सुजण आ जाती है और आपको काफी ज़्यादा complications जो होते है फिर kidney stone के दोरान भी ये symptom develop होता है कि जब आपका stone urinated track में पास होता है और जब वो bladder के अंदर आता है तो bladder से आगे जब वो पास होता है तो उस वक्त जो है वो damage करता है bladder को और उसके करण भी ये problem हो सकती है फिर अब गानना है कि हमें reason कैसे हम find out कर सकते है कि ये जो cystitis का problem है ये जो पेशा आपके थेली के अंदर सूज़न आ जाती है उसका proper reason कैसे पता चले तो सबसे फ़ले patient के medical history चेक करने चाहिए कि जिसको हम patient counselling करते कहते है तो 10-15 minute proper effective patient counselling होना चाहिए कि जिससे आपको पता चले कि उसके symptoms होगरा क्या है reasons होगरा क्या है वो आप उसको पूछ सकते है उसकी history चेक कर सकते है फिर physical examination यहाप पे करना जरूरी पढ़ता है कि जिससे आपको पता चले कि reasons क्या है infection का फिर sign and symptom based भी diagnosis हो सकता है कि जब आप उसका counselling करते हैं और उसके symptoms होगरा पुछते है तुसक्त पता चलता है कि किस कारण से यह problem हुई है फिर blood and urine test यहाप पे करना compulsory जरूरी पढ़ता है because blood and urine test जब आप करते हैं तो उससे जो changes जो क्या हुए है वो आपको पता चलता है कि जैसे past cell detect होते है RBC detect होते है urine के अंदर और उससे एक diagnosis होता है फिर आगे जाके आप ultrasound scan भी करवा सकते है या फिर जो हम x-ray करे थे हैं blader का वो भी करा सकते है जिससे आपको पता चले कि वहाँ पे surgeon कितनी है और उसके according to medication जो आगे दी जा सकती है और आखिर में कौन सी micro organism के करन यह problem हो रही है उसको जानने के लिए urine culture test यहाँ पे कराना काफी ज़रूरी बढ़ता है कि जिससे आपको exact reason पता चलता है कि कौन से micro organism के करन कौन से bacteria के करन कौन से food के करन यह problem हो रही है अब आगे बात करते है कि treatment के options कि कौन से अलगलग treatment options available है यह problem को solve करने के लिए और कैसे आप उसका एक proper prescription लिख सकते है तो सबसे पहले यहाँ पे हम यह कहेंगे कि जब भी patient को यह problem होता है तो यह एक advice रहेगी कि उसको at least 2-3 liter जितना पानी पीना चाहिए per day कि जितना हो से कि उतना वो पानी पीए second हम symptom हम यहाँ पे हम देखे problem को solve करने के लिए जो treatment के option तो इसमें coconut water जो हो लेना चाहिए patient को कि हर दिन एक coconut water जो लेता है वो तो भी यह problem के अंदर काफी ज़दा उसको रहात मिलेगी तीसरा option यहाँ पे एक बनता है वो है fresh cranberry का जो juice होता है या जिसको हम करोंदा कैदे हिंदी के अंदर तो उसका juice जो होता है वो patient ले सकते है जिससे उसके symptoms के अंदर काफी ज़दा राहत मिलती है फिर personal hygiene यहाँ पे रखना काफी ज़रूरी है कि जिसके लिए आप कोई भी antiseptic fluid यूज़ कर सकते है ना आते वक्त और affected area को अच्छे से आप wash कर सकते है कि जिससे infection और ज़्यदा ना फेले और एक personal hygiene भी आपके maintain रहे next अब options यह अलग-अलग medicines का कि जिसके अंदर antibiotics सबसे उपर priority मे रहते है यह problem को solve करने के लिए तो उसको कैसे हम prescribe कर सकते है तो वो हम जानते है अब detail में तो सबसे पहले यहाप आपको अलग-अलग options अच्छे से सीख लेने है और उसके बाद medication कैसे prescribe की जाती है वो भी मैं आपको last में सीखाता हूँ तो यहाप अब option हम देखते हैं तो सबसे पहला option हमारे पास बनता है combination medication का जिसके इंदर levofloxacin के साथ ornidazol जो वो combination में है और यह जो tablet एक ही बार लेनी होती है दिन में higher dose में लेने से आपको complications हो सकते हैं अलग-अलग उसके side effects तीसरा combination यहाँ पे एक यूज होता है ofloxacin and ornidazol का कि इसका भी dose सेम रहेगा कि एक tablet जो वो दिन में एक ही बार लेनी होती है चौथा एक option है combination का वो है norfloxacin and ornidazol का option है तो यह सब fluoroclonolans class के antibiotic है कि एक आपकी first choice रहती कि जब कोई सी को urine infection होता है फिर phosphomycin का powder यहाँ पे दिया जाता है पेशन को कि एक single dose therapy के तोर पे use किया जाता है कि 3 gram का यह जो sergeant आता है इसको आपको पानी के अंदर अच्छे से mix करके जहे वो पीना होता है और एक ही बार जहे उसको use करना होता है next option यहाँ पे हम देखे तो वो है clevum 625 के tablet का रहता है कि जिसके अंदर medication रहती है amoxicillin and potassium clevolinate रहता है तो यह जो tablet है वो patient दिन में 2 बार या फिर 3 बार जो वो use कर सकते हैं तो यहाँ पे यह है कि जब phloxasinsum की असर नहीं कर रही है उसका resistance है तो उनके लिए यह clevum 625 का option रहता है यह problem को solve करने के लिए है फिर इसी का injection या फिर IV therapy में भी available है जैसे कि Augmentin का जो injectionर के जिसके अंदर यह भी amoxicillin and potassium clevolinate है तो इसका जो dose रहता है IV के अंदर के 0.25 से लेकर 1 ग्राम जितना दिन में 3 बार जो वो patient को लगाया जा सकता है हर 6 या 8 गंटे पे और IV में लगाया जाता है proper dilute करके किसी भी IV fluid के अंदर dilute करके इसको जो जो लगाया जा सकता है next option है cotrimoxazole के tablet का तो यहाँ पे confused नहीं होना है clotrimoxazole नहीं है यह है cotrimoxazole और यह double strength के tablet है तो यह एक ही बार लेने होते है दिन में और यह भी एक अच्छा option रहता है UTI और यह cystitis को ठीक करने के लिए 9th option हम देखे तो वो है nitrofurontine का tablet का तो एक tablet दिन में 2 भार या फिर तीन बार जे वो patient ले सकता है next option है वो है cephalosporin class के अंटिबारिक्स के अंदर कि जैसे cephalodroxyl के जो tablet आते है या फिर दूसरा option हम देखे तो सैफेक्स दिन के tablet के जो एक tablet दिन में एक ही बार या फिर दिन में 2 बार जो वो ले सकते है next septreaxone का injection के जो IV में हम देखे तो एक या दो ग्राम जितना IV या फिर intramuscularly patient को दिया जा सकता है और 6 या 8 गंटे पे तो proper दियान रखना है कि high dose में ये deliver ना हो proper उसके dose के according to IV में जब दिया जाए तो dilute किया जाता है और IM में जे वो direct लगा सकते है next है lektagard के injection का या पे अच्छा option बनता है तो lektagard का हम देखे तो एक से लेकर 3 ग्राम जितना dose रहता है हर 12 गंटे पे IM या फिर IV दोने तरीके से ये use किया जा सकता है पर IV में जब भी use होता है तब ध्यान ये रखना है कि proper उसको dilute करना जरूरी बनता है next option हम देखे तो antibiotics के बाद है वो है antifungal medication का कि या पे antifungal भी कई बार देना जरूरी पड़ता है तो fluconazol के single dose therapy दी जा सकते है जिसका अदर एक tablet per week का ये जो treatment रहता है fluconazol 150 mg के अदर तो ये एक option रहता है और ये समझे के suit नहीं हो रही तो second itraconazol भी use की जा सकते कि जिसका dose रहता है एक capsule per day ली जाती है और course duration रहेगा 7 दिन का next है कि जो symptom यहाँ पर एक develop होता है कि patient को बार बार पेसाप करने के लिए जाना पड़ता है तो ये problem को solve करने के लिए urine kind के जिसको flavox that है उसके अंदर solve content ये prescribe करना काफी जरूरी बनता है because क्या होता है कि patient को बार बार पेसाप करने जाना पड़ता है और उसके कराएं काफी वो uncomfortable feel करता है तो उसको ये medication उसको काफी help करती है तो ये एक tablet दिन में दो बार या फिर तीन बार जो वो ली जा सकती है next option है लूली को नाजोल के cream का option बनता है कि ये candy fungal cream है और ये भी वहाँ पर लगा सकते है affected area के अंदर कि जिससे ये symptoms में से आपको काफी ज़्यादा relief मिले और next अब यहाँ पर हम देखिए तो ये compressor एक बनता है alkalizer के जो solutions होते हैं जैसे कि हम यहाँ पर marketed forblation देख रहे हैं alka solve करके देख रहे हैं कि जिसके di sodium hydrogen citrate का solution रहता है pharma का है alk 5 syrup करके आती है तो ये भी patient ले सकता है कि अगर आपको alka solve suit नहीं होता और इसके भी एक और option है वो है hemalya का renal का syrup करके आता है तो ये 3 में से कोई भी एक jawab कर सकते हैं और ये 5 ml दिन में 2 या फिर 3 बार use की जा सकती है अब cream के option में हम देखे तो जो लूली को नाजूल का मैंने आपको एक option बता है तो उसके option में ये VGL जे वो काफी अच्छी रह सकती है because इससे जो symptoms है कि समझे कि आपको burning वगेरा हो रही है वापे जलन हो रही है और काफी uncomfortable feel रहा है तो ये आप apply कर सकते है और ये जे वो दिन में 2 या 3 बार जो पेसंट लगा सकता है फिर next हम बात करें homeopathic drops की तो यहाँ पे एक marketed formula संदेख से रहे है आपके SBL के drops number जो 3 आते है वो specially UTI के जो लग-लग symptoms होते है उसको ठीक करने के लिए use किया जा सकते है और ये drops से लिए आपको पानी के अंदर dilute करके लेना होता है कि एक cup जितना पानी लेना होता है और उसके अंदर mix करके ये drops use कर सकते हैं और अगर kidney stone के करन ये problem हो रही है तो उसके अंदर ये काफी अच्छे drops आता है clear stone drops करके SBL के तो ये भी सेम तरीके से लेना होता है 10 से 15 drops दिन में 3 बार एक cup जितने पानी के अंदर तो अब जानले कि कैसे ये medications prescribed की जाती है तो सबसे पहले क्या किया जाता है कि कोई भी एक antibiotic दी जाती है कि जैसे हमने अलग-अलग options देखे antibiotic में तो इसमें से कोई भी एक antibiotic single या फिर combination वाले prescribed की जा सकती है second single dose दिया जा सकता है antifungal का फिर तीसरा option है यहाँ पे कोई भी एक alkalizer आपको यहाँ पे prescribe करना जरूरी बनता है कि जिससे जो symptoms है उसको हम control कर सके फिर phleoxid के tablet भी prescribe करना जरूरी बनता है कोई भी एक gel यहाँ पे prescribe करे antifungal medications because यह जो एंटिबाइोटिक लिज़तिक जिससे acidity का problem हो सकता है तो यह problem को solve करने के लिए antifungal भी साथ में prescription में add किया जा सकता है और अगर patient को fewer वागरा होता है तो उसके लिए simple paracetamol देजी साथ हम दे सकते हैं और next होमिविदिक जो drops आते हैं कि जो हमने discuss किया तो इस तरह से proper medications को जो prescribe की जा सकती है तो यह जो lecture है उसको जरूर से आप अलग-अलग WhatsApp groups वगरा में share करें और हम जो भी आपके कोई demand वगरा है तो यह course को join करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को आप download कर सकते हैं link आपको description box के अंदर मिल जाएगी So good luck and all the best